एक सूना उदास घर उसका इंतजार कर रहा था खिड़कियों को उम्मीद थी उसके आने के साथ साथ उसके कदमों की आहट की वो आई पर दबे पाउं और चुपके से खुले दर्वाजों को बाहर की तरफ खीच सांकल चड़ा दी वो घर फिर से उदास हो गया वो खिड़कियां फिर से इंतजार में हैं और रात परस पर गहरी होती जा रही है सोचता हूँ अब कुछ वक्त के लिए इन्हें भी सो जाना चाहिए पर इनकी आखों में अब इतनी भी नींद कहां आखिर ये वही खप्रेल के घर और काट की खिड़कियां हैं जिन्होंने अपने धड़कती छातियों में एक बेपना मुहबत को दफन होते देखा है कर दो